दोस्तों, सब लोगों को पता ही होगा कि करंटली भारत रशिया के बाद अगर किसी एक देश के साथ सबसे अधिक हथियारों के डील को अंजाम दे रहा है तो वो है फ्रांस। पिछले कुछ सालों में भारत के द्वारा फ्रांस से फाइटर एयरक्राफ्ट से शुरू करके सबमरीन और इवन कई तरीके के हथियारों के लिए अलग अलग इक्विपमेंटों को खरीदा जा चुका है। और इवन भविष्य के कई सारे डिफेंस डीलों में भी फ्रांस के द्वारा भारत के सामने बड़े बड़े ऑफ़र रखा जा चुका है। और दोस्तों, इन ऑफरों में AMCA जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों के लिए नेक्स्ट जनरेशन के स्टेल्थ इंजनों के डेवलपमेंट का ऑफ़र भी शामिल है। पर रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि AMCA इंजनों को निर्माण करने से पहले शायद फ्रांस के M88 engine मतलब राफेल में लगने वाला इंजन जो है वो भारत में निर्माण होना शुरू हो जाए। अब दोस्तों, फ्रांस के सैफरॉन कंपनी को अगर देखा जाए तो ये एक लीडिंग एरोस्पेस कंपनी है जो कि दुनिया के कुछ ऐसे गिने चुने कंपनियों में भी शामिल है जो इंजनों का निर्माण करता है। और सैफरॉन की तरफ़ से अब तक कई तरीके के अलग अलग इंजनों का निर्माण किया जा चुका है जो कि फाइटर एयरक्राफ्ट से शुरू करके ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट और इवन पैसेंजर एयरक्राफ्टों में भी इस्तेमाल होता है। और दोस्तों, वही सैफरॉन कंपनी के तरफ़ से अब भारत के सामने एक बहुत बड़े कमिटमेंट के साथ ये कहा गया है कि M88 engine जो कि ऑलरेडी इंडियन एयरफोर्स के राफेल एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल हो रहा है, उन इंजनों को भारत में मैन्युफैक्चर किया जाएगा। इवन रिपोर्टों में ये भी कहा जा रहा है कि इन इंजनों के थोड़ा बहुत पार्ट्स भारत में निर्माण नहीं होगा, बल्कि संपूर्ण रूप से एंटायरली इंजनों को ही भारत में मैन्युफैक्चर किया जाएगा, ताकि डैसॉल्ट एविएशन का जो एमएमआरसीए टेंडर में बीडिंग है उसे और स्ट्रॉन्ग किया जा सके। अब दोस्तों, देखा जाए तो करंटली इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में करीब करीब 36 राफेल एयरक्राफ्ट है और इंडियन नेवी के द्वारा भी करीबन 26 राफेल एम एयरक्राफ्टों को फ्रांस से खरीदा जा रहा है। पर आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूँ कि इन दोनों ही एयरक्राफ्टों में M88 इंजनों का उपयोग किया जा रहा है, जिस वजह से ऑलरेडी सैफरॉन के M88 इंजनों के जो एमआरओ फैसिलिटी है वो भारत में निर्माण किया जा चुका है। इवन राफेल एयरक्राफ्टों का ऑफ़र फ्रांस के तरफ़ से 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में भी किया गया है और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक जो राफेल एयरक्राफ्ट है ये फ़िलहाल 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में सबसे स्ट्रॉन्ग दावेदार है। जबकि दोस्तों, जो एमआरओ फैसिलिटी भारत में है, रिपोर्ट के मुताबिक उस एमआरओ फैसिलिटी के पास भी इंजनों को मैन्युफैक्चर करने का क्षमता है। दूसरी तरफ़ डैसॉल्ट एविएशन और फ्रांस के सैफरॉन कंपनी भी अपने प्रोडक्शन कैपेबिलिटी को एनहेंस करना चाहता है और अगर भारत के 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर को जीत लिया जाता है तो नो डाउट ये प्रोडक्शन कैपेबिलिटी भारत में ही एनहेंस होगा। दोस्तों, आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के लिए इंडियन एयरफोर्स को 240 से भी अधिक इंजनों का रिक्वायरमेंट है, जबकि करंटली इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में जो 36 राफेल और नेवी के द्वारा जो 26 राफेल एम एयरक्राफ्टों को खरीदा जा रहा है, उसके लिए भी 186 से अधिक इंजनों का रिक्वायरमेंट होगा। और अगर 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर डेसॉल्ट एविएशन के राफेल एयरक्राफ्ट जीत जाता है तो इन एयरक्राफ्टों के आने वाले 40 साल तक मेंटेनेंस और इंजनों के सप्लाई के लिए भी करीब करीब साढ़े तीन सौ और अतिरिक्त इंजनों का आवश्यकता पड़ेगा। और इसी चीज़ को देखते हुए सैफरॉन के तरफ़ से लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी को लेके सैफरॉन के M88 एट इंजनों के ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी का भी ऑफर किया जा रहा है और इवन एंटायरली इन इंजनों को भारत में भारतीय कंपनियों के सहारे प्रोड्यूस करने का भी बात कहा जा रहा है। सैफरन के ऑफर के मुताबिक इन इंजनों को भारत में अगर मैन्युफैक्चर किया जाता है तो इंजनों में इस्तेमाल होने वाले कंपोनेंटों को भारत के अलग अलग प्राइवेट सेक्टर कंपनियों से आउटसोर्स किया जाएगा और इवन इसमें करीब करीब 60 परसेंट तक इंडिजीनियस कंटेंट का उपयोग किया जाएगा, ताकि कम से कम 75 परसेंट तक मेंटेनेबिलिटी रेट को बरकरार रखा जा सके, जिससे कि इंडियन एयरफोर्स के राफेल एयरक्राफ्टों के जो फ्लीट है वो और बेहतरीन ढंग से काम कर पाएगा। अब दोस्तों M88 engine अगर भारत में निर्माण होता है तो इससे केवल मात्र भारत को ही फायदा नहीं होगा, बल्कि इससे फ्रांस का जो राफेल एयरक्राफ्टों का एमएमआरसीए टेंडर या फिर कहते एक सौ चौदह फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में दावेदारी है वो भी स्ट्रॉन्ग होगा। हालांकि इस टेंडर में फिलहाल फ्रांस के सामने अमेरिका के company Boeing, Lockheed Martin, European company European consortium और इवन स्वीडन के साब ग्रुप जैसे कंपनी का चुनौती तो है ही, साथ में धीरे धीरे करके रशिया के मिग और सुखोई कॉर्पोरेशन भी फ्रांस के लिए बड़ा चैलेंज बनते जा रहा है। पर जिस तरीके से Rafale aircraft already Indian air force और नेवी के द्वारा खरीदा जा रहा है, उसे देखते हुए तो यही लग रहा है कि 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में फ्रांस ही सबसे आगे है। और दोस्तों अब तक फ्रांस के द्वारा जिस तरीके का ऑफर M88 इंजनों को लेकर किया गया है, उस तरीके का ऑफर भारत के सामने अन्य किसी देश के द्वारा नहीं किया गया। इवन अगर ए फोर वन फोर इंजनों के डील को भी देखा जाए तो यहाँ पे अमेरिका केवल मात्र 80 परसेंट ही टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के लिए तैयार है, जबकि रशिया से भी जो 240 एल थर्टी वन इंजनों को खरीदा जा रहा है, लगभग लगभग 20 साल सुखोई थर्टी एम के एयरक्राफ्टों को इस्तेमाल करने के बाद रशिया इन इंजनों के ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के लिए तैयार हुआ है। हालांकि दोस्तों इसके अलावा अगर देखा जाए तो फ्रांस के द्वारा भारत के सामने AMCA एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले नेक्स्ट जनरेशन के 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों के भी को डेवलपमेंट का ऑफर रख चुका है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक फ्रांस एक नए कोर के साथ संपूर्ण एक नए इंजनों को डेवलप करने के लिए तैयार है और इंजनों के transfer of technology, intellectual property right और एक्सपोर्ट राइट शेयर करने के लिए भी तैयार है, जो कि भारत के शर्तों के मुताबिक है। हालांकि अब तक भारत के द्वारा AMCA एयरक्राफ्टों के इंजन कौन से कंपनी के साथ मिलकर बनाया जाएगा इसका चयन तो नहीं हुआ है, लेकिन इसमें भी सैफरन कंपनी का ही संभावना सबसे अधिक है। और दोस्तों अगर ऐसा होता है तो इसमें M88 इंजनों का भूमिका भी काफी अधिक होगा, क्योंकि M88 engine अगर भारत में ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के अंतर्गत प्रोड्यूस होता है तो नो डाउट M88 इंजनों के जो सप्लाई चेन है वो 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों के डेवलपमेंट और प्रोडक्शन में भी काफी अधिक सपोर्ट कर पाएगा। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे फ्रांस के M88 engine को लेकर बातचीत चल रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ इंडियन नेवी के द्वारा प्रोजेक्ट 15B के डिस्ट्रॉयर आईएनएस सूरत और प्रोजेक्ट 17A के फ्रिगेट आईएनएस नीलगिरी को कमीशन करने का तैयारी किया जा रहा है। दोस्तों आप सब लोगों को पता ही होगा कि महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स लिमिटेड जो है वो India के one of the biggest ship builder company है। इस गवर्नमेंट ओन कंपनी की तरफ से अब तक इंडियन नेवी और इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए कई तरीके के बड़े बड़े जहाजों का निर्माण किया जा चुका है और इवन जो कलवरी क्लास के सबमरीन है वो भी यहीं पे ही निर्माण हुआ था। मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि जल्द ही इस शिप बिल्डर के तरफ से दो और वॉरशिप को इंडियन नेवी में शामिल किया जाएगा, जिनमें पहला वॉरशिप तो प्रोजेक्ट 15 बी के अंतर्गत डेवलप किया हुआ चौथा विशाखापट्टनम क्लास का डिस्ट्रॉयर आईएनएस सूरत है, जबकि दूसरा जहाज़ प्रोजेक्ट 17 ए फ्रिगेट क्लास के अंतर्गत डेवलप किया हुआ नीलगिरी क्लास का पहला फ्रिगेट आईएनएस नीलगिरी। दोस्तों, ये दोनों ही जहाज़ लगभग लगभग बन के तैयार हो चुका है और करंटली सी ट्रायल में है और एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आने वाले एक से दो महीने के अंदर मतलब नवंबर से दिसंबर के अंदर इन दोनों जहाजों को इंडियन नेवी के बेड़े में ऑपरेशनलाइज कर लिया जाएगा। आईएनएस सूरत असल में विशाखापट्टनम क्लास का चौथा जहाज़ है, जिसे कि कोलकाता क्लास डिस्ट्रॉयर के फॉलो ऑन डिस्ट्रॉयर के रूप में डेवलप किया गया है। करंटली ये इंडिया के द्वारा डेवलप किया हुआ सबसे भारी भरकम डिस्ट्रॉयर है और इसका वज़न भी करीब करीब साढ़े सात हज़ार टन तक है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक ये जो डिस्ट्रॉयर है, ये स्टेल्थ फीचर से लैस है और कई तरीके के एडवांस सेंसर से शुरू करके आधुनिक हथियारों से भी ये जहाज़ लैस है। अब दोस्तों देखा जाए तो कोलकाता क्लास के जहाजों को लेकर सफलता मिलने के बाद साल 2013 में ही मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड के द्वारा विशाखापट्टनम क्लास मतलब प्रोजेक्ट 15 बी के ऊपर काम शुरू कर दिया गया था। और ये जो आईएनएस सूरत है, इसके जो लेट डाउन का काम है वो असल में 19 जुलाई साल 2018 में हुआ और 17 मई 2022 में इस जहाज़ को लॉन्च भी कर दिया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक करंटली ये जहाज़ अंडर सी ट्रायल है और दिसंबर 2024 तक इस जहाज़ को इंडियन नेवी में कमीशन कर लिया जाएगा। जबकि दोस्तों दूसरा जहाज़ जो आईएनएस नीलगिरी है, वो प्रोजेक्ट 17 ए के अंतर्गत निर्माण किए जाने वाले सात स्टेल्थ फ्रिगेटों में से पहला स्टेल्थ फ्रिगेट है। हालाँकि दोस्तों इनमें से केवल चार स्टेल्थ फ्रिगेट ही मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड में निर्माण हो रहा है, जबकि बाकी के तीन कोलकाता स्थित garden reach ship building and engineering में निर्माण होगा। वहीं पे दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूँ कि ये नीलगिरी क्लास के जो जहाज़ है, ये असल में शिवालिक क्लास के जहाजों के फॉलो ऑन ऑर्डर है। फ़िलहाल दोस्तों नीलगिरी क्लास के जहाजों के जो कंस्ट्रक्शन का काम है, वो 28 दिसंबर 2017 से शुरू हो चुका है और आईएनएस नीलगिरी का जो लॉन्चिंग है वो 28 सितंबर 2019 में हुआ था। एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये भी दिसंबर 2024 तक इंडियन नेवी के बेड़े में कमीशन हो जाए, जबकि नीलगिरी क्लास के अंतर्गत जो सात जहाज़ बनाया जा रहा है, एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि सभी के सभी जहाज़ साल 2027 के शुरुआती समय तक इंडियन नेवी के बेड़े में कमीशन हो जाएगा। और हाल ही में आप लोगों को यह भी बता दूँ कि नीलगिरी क्लास के जहाजों के कैपेबिलिटी को देखते हुए प्रोजेक्ट 17 बी के अंतर्गत भी सात से आठ जहाजों को खरीदने को लेकर मिनिस्ट्री ऑफ़ डिफेंस की तरफ़ से अनुमति दे दिया गया है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक इसके लिए सत्तर हज़ार करोड़ या फिर कहे तो 8.4 बिलियन डॉलर तक टोटल खर्चा किया जाएगा, जिनमें से हर एक जहाज़ का कीमत करीबन दस हज़ार करोड़ के आसपास मतलब करीबन 1.2 बिलियन डॉलर तक हो सकता है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो दो जहाज़ है, ये आने वाले समय में इंडियन नेवी के कैपेबिलिटी को कितना एनहेंस करेगा? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।